नमस्ते, JnryKitchen में आपका स्वागत है। और आज मैं लाई हूँ आपके लिए कांजी वड़ा की रेसिपी। कांजी वड़ा बहुत ही टेस्टी होता है और ये street food है। ये kanji ठंडी होती है और ये गर्मियों में बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। कांजी वड़े को हम त्यौहार पर जब हम तला भुना और मिठाइयाँ खा खा कर परेशान हो जाते हैं तो आप ये kanji में और वड़ा बना के पिए तो आपको ये बहुत अच्छा लगेगा और आपका मुंह का स्वाद भी अच्छा हो जाएगा। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं कांजी वड़ा। तो सबसे पहले हम kanji बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक बाउल ले लिया है जिसमें मैंने ये लिए येलो सरसों, पीली वाली सरसों जिसको हम अचार में काम में लेते हैं। अगर ये नहीं है आप तो आप ये काली वाली राई जो मस्टर्ड सीड होते हैं वो भी ले सकते हैं, उसको मिक्सी में पीस ले। तो मैंने दो चम्मच यहाँ पर येलो वाली सरसों ली है। अब मैं ले रही हूँ ये भुना हुआ और पिसा हुआ जीरा। तो वन टीस्पून के लगभग हमने ये पिसा हुआ जीरा पाउडर लिया है, भुना हुआ। वन टीस्पून के लगभग रेड चिली पाउडर ले रहे हैं। तो इसको आप मसालों को जो भी हम डाल रहे हैं वो आप बढ़ा भी सकते हैं, कम भी कर सकते हैं, आप कितनी क्वांटिटी में बना रहे हैं उसके हिसाब से। और यहाँ पर मैं ले रही हूँ हींग। तो ये हींग इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, अगर आपकी हींग ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है तो उसको ध्यान से डालें। तो इसमें हींग का स्वाद बहुत ही अच्छा लगता है। अब इसमें डाल रही हूँ वन टीस्पून के लगभग काला नमक और वन टीस्पून के लगभग प्लेन नमक। नमक आप अपने स्वाद के अनुसार ले लें। और वन टीस्पून के लगभग हल्दी पाउडर। और इन सबको अच्छे से मिला लेंगे हम। तो यहाँ हमने एक छोटा सा कोयले का टुकड़ा लिया है जिसको हम गैस के ऊपर अच्छे से गर्म कर लेंगे ताकि लाल हो जाए अच्छे से कोयला हमारा। तो इसको हम अंदर धुंगाने में काम में लेंगे। तो मैंने एक कटोरी रख दी है अंदर मसाले के ऊपर और उसमें थोड़ा सा मसाला डाल देंगे ऊपर से। अब इसके ऊपर दो से तीन बूंदे तेल की डाल देंगे। तो मैं यहाँ सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ ताकि बहुत अच्छी खुशबू आए। आप इसकी जगह घी या और कोई भी तेल यूज़ कर सकते हैं। और फटाफट से आपको उसके ऊपर ढक्कन लगा देना है ताकि इसकी जो ये फ्रेगरेंस है, खुशबू है, वो अंदर ही लॉक रहे इसके अंदर। और दो मिनट के बाद में हम ढक्कन को हटा देंगे और इस छोटे से कांच के बाउल को बाहर निकाल देंगे। और अब हम इसमें पानी डाल देंगे। तो जो धुंगारा है हमने कोयले से उस सारी खुशबू इसमें मसाले में लॉक हो गई थी। और अब हमने इसमें पाँच से छः गिलास पानी डाल दिया है और इसको अच्छे से हिला लेंगे ताकि सारे मसाले हमारे पानी में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो आपको अगर नमक, काला नमक या राई येलो वाली जो हमने काम में ली कम लगती है तो आप आपके स्वाद के हिसाब से बढ़ा सकते हैं और कम कर सकते हैं। और इसको ढक के रख देना है। गर्मियों में kanji तीन दिन में बन जाती है, सर्दी में छः से सात दिन लग जाते हैं। तो, तो अभी के मौसम के हिसाब से kanji तीन दिन में बन के तैयार हो जाएगी। दिन में दो से तीन बार इसको अच्छे से हिला दें क्योंकि जो हमने मसाले डाले वो नीचे बैठ जाते हैं।
तीन दिन के बाद में हम वड़े बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो हमने एक कप उड़द की दाल ले ली और एक कप मूंग की दाल ले ली। उनको तीन से चार पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है क्योंकि इसमें बहुत पाउडर होता है और इसको भिगो के एक से दो घंटे के लिए छोड़ देंगे और उसके बाद में हम इनके वड़े बनाएंगे। तो एक से दो घंटे हो गए हैं और दाल हमारी अच्छे से भीग गई है। ये देखिए बहुत अच्छे से फूल गई है। तो हम इसको पानी निकाल के मिक्सी में पीस लेंगे। तो हम एक एक करके ये दोनों दाल पीसेंगे मिक्सी में। तो सबसे पहले हम ये उड़द की दाल पीस रहे हैं ताकि मिक्सी में प्रेशर ना लगे और आराम से दाल हमारी पिस जाए। तो वैसे तो दाल में थोड़ा बहुत पानी है, वो उसके बाद में भी अगर आपको पीसने में दिक्कत हो रही है तो एक से दो चम्मच आप पानी, टेबल स्पून पानी काम में ले सकते हैं इसको पीसने में। देखिए इस तरह से उड़द की दाल हमने पीस ली है, दरदरी पीसनी, ज़्यादा बहुत ही बारीक पेस्ट नहीं बनाना है। अब हम इसको बाउल में ले लेंगे ताकि हम दूसरी दाल भी पीस सकें इसी में। तो अब हम इसी जार में मूंग की दाल भी पीस लेंगे। आप चाहे तो एक दाल से भी बना सकते हैं ये बड़े, या उड़द की दाल ले लें या मूंग की दाल ले लें, लेकिन दोनों दालों से बनाने से आपको जब बड़े बनेंगे तो आपको पता चलेगा कि कितने अच्छे बनते हैं बड़े इन दोनों को मिक्स करके बनाने से। तो मूंग की दाल भी हमने पीस ली है और एक से दो चम्मच पानी हमने काम में लिया है, टेबल स्पून के लगभग। और अब हम इन दोनों दालों को मिला रहे हैं आपस में। तो मैंने यहाँ पहली वाली दाल को भी वापस से मिक्सी जार में डाल दिया है और अच्छे से हिला लिया है। अब इसमें हम नमक डाल देंगे और उसको वापस से एक से दो मिनट के लिए चला लेंगे ताकि इसके अंदर अच्छी सी एयर बन जाए। जब हम बड़े बनाएंगे तो वो अच्छे से फूलेंगे और जब kanji में जाएंगे तो भी अच्छे से फूलेंगे वो। तो ये हमने वन टीस्पून नमक डाल दिया इसके अंदर। तो ये प्रोसेस आप किसी बर्तन में भी कर सकते हैं, हाथ से भी फेंट सकते हैं, विस्कर से भी फेंट सकते हैं, लेकिन मैं ये प्रोसेस मिक्सी में ही कर रही हूँ। तो इससे बहुत ही अच्छी इसके अंदर एयर पॉकेट बन जाती है, जिससे हमारे बड़े बहुत ही नरम बनते हैं और बहुत ही सॉफ्ट बनते हैं। और जब kanji में डालते हैं तो बहुत अच्छे फूलते हैं। तो ये देखिए हमारा दाल का बैटर तैयार है। अब हम इसको एक बर्तन में ले लेंगे। आप चाहे तो इसको मिक्सी के जार से भी, चम्मच से या हाथ से कढ़ाई में डाल के बना सकते हैं। तो हमने गैस के ऊपर ऑयल भी चढ़ा दिया गर्म होने के लिए। तो ये देखिए इस तरह का बैटर है। अगर आप बैटर टाइट बनाएंगे तो आपके बड़े बहुत टाइट बनेंगे और वो kanji को सोखेंगे नहीं, और जब kanji वड़ों के अंदर नहीं जाएगी तो आपको खाने में मज़ा नहीं आएगा। तो मैं यहाँ बता रही हूँ आपको कि आप छोटे से लेके कौन से कौन से साइज़ के आप बड़े बना सकते हैं। तो जहाँ तक हो आप ज़्यादातर छोटे साइज़ के वड़े बनाएं, बड़े साइज़ के वड़े खाने में दिक्कत होती है और उसमें से जब हम उसको काट के खाते हैं तो kanji भी निकल जाती है बाहर। तो छोटे साइज़ के वड़े होंगे तो आपको kanji के साथ ही उसका टेस्ट आएगा। जब आप मुंह में लेंगे तो आप जैसे कंफर्टेबल हो, चम्मच से या हाथ से जैसे भी आप बड़े बना लें और अच्छे से धीमी आंच पे इनको फ्राई होने दें। तेज़ आंच पे फ्राई नहीं करें, नहीं तो ये बाहर बाहर से फ्राई हो जाएंगे और अंदर से गीले रह जाएंगे।
तो अच्छे से धीरे आंच पे इनको घुमा घुमा के अच्छे से फ्राई कर ले। और दोनों दाल को मिक्स करके जब हम बड़े बनाते हैं तो ये बहुत ही अच्छे से कलर और फ्राई होने के बाद में इनके ऊपर ऑयल की एक भी परत नहीं दिखती है। और जब हम इनको kanji में डालेंगे या पानी में डालेंगे तो वो उसके ऊपर भी कोई ऑयल की परत नहीं आती, जिससे हमको kanji पीने में बहुत ही अच्छी लगती है। तो धीमे धीमे आंच पे सुनहरे होने तक बड़ों को फ्राई कर ले और जब अच्छे से फ्राई हो जाए तब उनको निकाल ले। तो ये देखिए बड़े हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं और इसी तरीके से हम बचे हुए भी बड़े भी निकाल लेंगे। ये देखिए जैसे हम उनको बाहर निकालते हैं एकदम बिल्कुल ड्राई, बिल्कुल जो ऑयल है उसकी परत बिल्कुल हट जाती है। तो मैं आपको एक तोड़ के बताती हूँ, मैंने दूसरे राउंड वाले भी बड़े डाल दिए ऑयल में और ये देखिए हमारे बड़ों में कितनी अच्छी जाली बनी है, क्योंकि हमने इनको इसको बहुत अच्छे से फेंटा था बैटर को। तो जब ये kanji में जाएंगे तो बहुत अच्छे से kanji को सोखेंगे और इसी तरीके से हम इनको भी फ्राई कर लेंगे। तो अब हमने एक बर्तन ले लिया जिनमें हम इन बड़ों को डाल देंगे बनते ही। तो हमने नॉर्मल पानी ले लिया जिसमें हम अपने बड़ों को डाल देंगे। तो kanji में डालने से पहले एक बार नॉर्मल पानी में डाल दें आप, ताकि बड़े हमारे अच्छे से फूल जाए बनते ही। तो ये हम तीन दिन बाद में जब आप बड़े बनाएं तब करना है आपको ये प्रोसेस, पहले से बना के नहीं रखना है आपको। पहले आपको kanji बनानी है तीन दिन के अंदर, और सर्दी में बना रहे तो छः से सात दिन लग सकते हैं। तो देखिए हमारे जो बड़े हमने पहले डाले थे वो अच्छे से फूल गए और देखिए ये हमने इस साइज़ का वड़ा डाला था और ये इस साइज़ का हो गया है फूल के। तो ये अभी और भी फूलेंगे kanji में जाने से के बाद में। अभी सिर्फ हमने डाला है इसको तभी ये फूल गए इतने। तो हमने सारे वड़े पानी में डाल दिए हैं और ये देखिए तीन दिन हो गए हमारी kanji भी बन के तैयार है। और हमने उनको kanji को दिन में दो से तीन बार हिलाया था अच्छे से, ताकि जो मसाले थे वो अच्छे से मिक्स होते रहे आपस में। तो देखिए इसका रंग कितना अच्छा आया है। अब हम इसमें अपने बड़े डाल देंगे। तो बड़े निकाल डालने से पहले हम इसको छान लेंगे इस तरीके से। आप चाहे तो हाथ से दबा के भी डाल सकते हैं, लेकिन हम चन्नी से छान के डाल रहे हैं तो पानी बिल्कुल भी नहीं जा रहा है अंदर। और आपको लगता है अगर पानी जा सकता है तो आप हाथ से जैसे दही बड़े दबाते हैं वैसे दबा के भी डाल सकते हैं। तो हमने सारे बड़े डाल दिए हैं और इसको एक से दो घंटे के लिए हम इसको छोड़ देंगे ऐसे ही, ताकि हमने जो बड़े डाले वो भी अच्छे से kanji पी ले। उसके बाद में हम सर्व करेंगे। तो ये हमारा kanji vada बन के तैयार है। एक से दो घंटे हो गए हैं। आप चाहे तो इसको ऐसे ही सर्व कर सकते हैं, लेकिन हम होली पे बना रहे हैं तो इसको थोड़ा सा कलरफुल भी करेंगे।
और थोड़ा सा फ्रेशनेस दिखे। ये देखिए हमारा वड़ा कितना अच्छा फूला है kanji में और हमारी kanji का बहुत ही अच्छा कलर आया है और हमारी जो हमने मसाले डाले थे वो भी फूल के अच्छे से हो गए। ये देखिए हमारे वड़ों ने अच्छे से kanji पी ली है। तो जब आप ये वड़ा खाएंगे तो उसकी अंदर जो kanji लॉक हो गई है उसका टेस्ट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा। तो यहाँ हमने थोड़ा सा मिंट ले लिया, यानी पुदीना ले लिया फ्रेश, और एक लाल मिर्ची या हरी मिर्ची जो भी चाहे आप ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर फ्रेश लाल मिर्ची ले ली है और उसको बारीक बारीक काट के तो पुदीने के साथ में इसमें कांजी वड़े में डाल दिए। तो ये पुदीना और जो हमने रेड चिली डाली है ऑप्शनल है, ऊपर से आप ऐसे भी सर्व कर सकते हैं, लेकिन इससे एकदम थोड़ा सा कलर वाइज भी अच्छा लुक आएगा और थोड़ा सा फ्रेश लुक भी आएगा हमारी kanji में। तो अब हमारी kanji बनके तैयार है। अब आप इसको ग्लास में, बाउल में जैसे भी सर्व करना चाहे वैसे सर्व कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप दो तीन तरीके से इसको सर्व कर सकते हैं। मैं दो तीन तरीके आपको बता देती हूँ किस तरीके से सर्व करना है। जैसे ग्लास ले ली, उसमें आपने तीन से चार वड़े डाल दिए और ये kanji डाल दी इस तरीके से। तो इस तरीके से सर्व कर सकते हैं। या आप एक कटोरी ले लो, उसमें दो से तीन वड़े डाल दें और फिर kanji डाल दें, तो वो उस इस तरीके से भी सर्व कर सकते हैं आप। ये देखिए इस तरीके से। तो आप ये बच्चों को पिलाएं, बड़ों को पिलाएं, मेहमानों को पिलाएं, सभी को बहुत पसंद आने, सभी को बहुत ही पसंद आएगी और बार-बार मांगेंगे आपसे। तो मेरी कांजी वड़े की recipe आपको कैसी लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको JnryKitchen की recipe कैसी लगती है और कांजी वड़े की recipe आपको कैसी लगी, और इसको ज़रूर ट्राई करें और अपने अनुभव JnryKitchen के साथ शेयर करें। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लें, क्योंकि आगे भी बहुत अच्छी अच्छी और बहुत सारी recipe आने वाली है। और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्ते।